हेलो बच्चों, क्या हालचाल, कैसे चल रही है पढ़ाई? तो आज के इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करने वाले हैं IIT JEE 2012 paper 2 mathematics का ये पार्ट 3 होने वाला है वीडियो का। पार्ट 1 में हमने single correct type question solve करे थे, पार्ट 2 में हमने पैराग्राफ टाइप क्वेश्चन सॉल्व करे थे एंड पार्ट 3 में हम लोग करने वाले हैं मल्टीपल करेक्ट टाइप क्वेश्चन और ये लास्ट पार्ट होने वाला है इस IIT JEE 2012 के paper का। तो paper स्टार्ट करने से पहले मैं इतना बता देता हूँ कि ये जो IIT JEE का paper होता है ये प्योरली कॉन्सेप्ट बेस्ड होता है। तो इसमें हमें हमारा जो मेनली फोकस होगा वो प्योर कॉन्सेप्ट पे होगा। हमें क्वेश्चन को पढ़ के लाइन ऑफ थिंकिंग सोचनी होगी, कौन कौन से कॉन्सेप्ट यूज हो रहे हैं, ये सारी चीज़ें मैं बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो चलो शुरू करते हैं विदाउट टाइम वेस्ट किए। सेक्शन थ्री, सेक्शन थ्री में मल्टीपल करेक्ट टाइप क्वेश्चन है जिसमें वन और more option can be correct and total 6 question हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। ठीक है, तो वन और मोर क्या है कि एक भी ऑप्शन सही हो सकता है, हो सकता है बहुत सारे ऑप्शन सही हों। तो सबसे चैलेंजिंग जो होता है पोर्शन वो होता है मल्टीपल करेक्ट टाइप, जिसमें बच्चों का बहुत ही हालत ख़राब हो जाता है। ठीक है, क्यों? क्योंकि इसमें जो भी क्वेश्चंस होते हैं वो प्योरली कॉन्सेप्ट, मतलब एक क्वेश्चन डालेंगे उसमें चार ऑप्शंस डालेंगे, तुम्हें चारों के चारों ऑप्शन के बारे में आइडिया होना चाहिए। This means अगर किसी चैप्टर से क्वेश्चन आ गया तो उस चैप्टर के बारे में फुल्ली आइडिया होना चाहिए, तभी तुम क्वेश्चन सॉल्व कर पाते हो। तो कभी-कभी किस्मत से ही एक आध क्वेश्चन ईजी आ जाते हैं, नहीं तो मल्टीपल करेक्ट टाइप में हमेशा देखा जाता है कि अच्छे क्वेश्चन ही आते हैं। ठीक है, तो चलो क्वेश्चन नंबर 55 को देखा जाए। क्वेश्चन नंबर 55 में एक फंक्शन दिया है उन्होंने और फंक्शन को इस तरीके से उन्होंने फ्रेम किया है कि वो डरावना देखने में लग रहा है। उन्होंने बोला है कि ए एन बी एन कोई रियल नंबर है, ठीक है, फॉर एवरी इंटीजर एन, और इन्होंने बोला है फंक्शन डिफाइंड है real number to real number. Okay, so it is given that f is continuous, then which of the following holds for all value of n. तो कौन कौन से कंडीशंस हैं। ओके, तो इस फंक्शन को देखा जाए तो मैं नंबर्स देखूंगा तो सबसे पीछे आने वाला है टू एन माइनस वन, उसके बाद आने वाला है टू एन एंड उसके बाद आने वाला है two n plus one. All real number के लिए डिफाइंड है, लेकिन ऑब्वियसली मैं देख रहा हूँ टू एन पे साइन चेंज हो रहा है, डेट is function change हो रहा है, अपना डेफिनेशन चेंज कर रहा है, तो मैं टू एन पे चेक करूँगा सबसे पहले। तो जब मैं एफ ऑफ टू एन की वैल्यू निकालूंगा तो एफ ऑफ टू एन पे आएगा ऊपर वाला फंक्शन, तो ऑब्वियसली वो ए एन आएगा सिर्फ, क्योंकि साइन के अंदर एक्स के जगह यहाँ टू एन रखोगे तो sine n pi is always zero. Now अगर f of two n minus रखूँगा, मतलब टू एन के अंदर वाला चीज़ टू एन से छोटा, तो टू एन माइनस पे जाऊँगा तो ये वाला फंक्शन आ जाएगा which is equal to b n plus cos two n pi कितना होता है, वन होता है। एंड टू एन प्लस पे जाऊँगा, f of two n plus पे जाऊँगा तो ऑब्वियसली वो फिर से ए एन आ जाएगा। Now if the function is continuous then we can say that ये तीनों के तीनों वैल्यूज बराबर होने चाहिए, that is a n is equal to b n plus one होना चाहिए। वहाँ से एक ऑप्शन हमारे पास आ जाता है a n minus b n is equal to one, और ये बहुत ही ईजी है। तो बहुत बच्चे यहाँ पे आने के बाद छोड़ देंगे, लेकिन अगर तुम ध्यान से देखोगे फंक्शन ऑल रियल नंबर के लिए कंटिन्यूअस है, this means two n minus one पे भी चेक किया जा सकता है, डेट इज एन की वैल्यू एन माइनस वन रख के चेक किया जा सकता है। अगर टू एन माइनस वन पे देखा जाए तो टू एन माइनस वन के लिए सोचो, f of two n minus one plus पे जाओगे, two n minus one plus पे, तो टू एन माइनस वन के आगे ये वाला फंक्शन होगा which is equal to b n and cos two n minus one that is cos of odd multiple of pi minus one होता है। Okay, f of two n minus one minus पे जाओगे तो कहाँ जाओगे, तो यहाँ पे पहुँच जाओगे। सोचो इस इक्वेशन में ऊपर वाले में एन के जगह तुम एन माइनस वन रख दो, दिस मीन्स ये वाला हो जाएगा a n minus one plus sine pi x, इसमें चेंज होने वाला नहीं है, और ये लिमिट चेंज हो जाएगा two into n minus one से टू एन माइनस वन तक। तो टू एन माइनस वन से छोटे वैल्यू पे जाओगे तो ऑब्वियसली इस फंक्शन में जाओगे विच इज इक्वल टू फिर से a n minus one and f of two n minus one obviously कौन सा फंक्शन होगा, इसी में डालोगे तो which is again equal to a n minus one. Okay, तो ए एन माइनस वन फिर से ये तीनों बराबर होना चाहिए, that is b n minus one is equal to a n minus one. तो यहाँ से तुम्हारे पास वैल्यू जो आ जाती है वो है ए एन माइनस वन। सो यहाँ से कौन सा ऑप्शन आ गया, a n minus one minus b n is equal to minus one, option number D. ठीक है, तो दो ऑप्शन से हमारा आंसर सही हो जाता है, ये वाला क्वेश्चन ईजी हो जाता है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। द फिर से न्यूटन लाइबनिट्ज, क्यों मैंने बोल दिया ऐसा डायरेक्टली, मैं कैसे बोल सकता हूँ न्यूटन लाइबनिट्ज का है? मोस्ट ऑफ द केस में, ये बहुत बार मैं बोल चुका हूँ, मोस्ट ऑफ द केस में जब इंटीग्रेशन के अंदर जो ये लिमिट है वो एक वेरिएबल आ जाए तो मोस्ट ऑफ द केस में किस क्या यूज होने वाला है, न्यूटन लाइबनिट्ज थ्योरम। ठीक है, आगे देखते हैं फिर। अब इन्होंने बोला f has local maxima minima, obviously local maxima minima देखना है तो मुझे एफ डैश एक्स चाहिए होगा। एफ डैश एक्स चाहिए होगा मतलब इसका डिफ्रेंसिएशन, इसका डिफ्रेंसिएशन मैं ऑब्वियसली कैसे करूंगा, Newton Leibniz, e to the power x square into x minus two into x minus three. Okay, अब एफ डैश एक्स के साइन चेंज देखा जाए तो टू थ्री, इधर पॉजिटिव इधर नेगेटिव इधर पॉजिटिव। इसको मैंने क्यों नहीं देखा, क्योंकि this is always positive. Okay, तो ऑब्वियसली अब देखो यहाँ पे लोकल मैक्सिमा आएगा, यहाँ पे लोकल मिनिमा आएगा, तो f has local maxima at x is equal to two, सही है। F is decreasing in two से थ्री, एकदम सही बात है। There exist f double dash c, ये नहीं हुआ इससे। F has local minimum at x is equal to three, एकदम सही बात है। ए बी डी आंसर तो सही हो गया सिर्फ एक ही लाइन से, सोचो कितना ईजी, सिर्फ एक लाइन तुमने यूज किया, ए बी डी आंसर सही। अब सी ऑप्शन के बारे में सोचो, there exist at least one c belongs to zero से infinity such that f double dash c is equal to zero.
अब एफ डबल डैश की बात हो रही है, एफ डबल डैश एक्स का सम, सब, सब, कम से कम एक रूट है। This means f dash x पे अगर रोल्स थ्योरम लग जाए जीरो से इन्फिनिटी में तो काम चल जाएगा अपना। एफ डैश एक्स पे रोल्स थ्योरम लग जाए तो मुझे यहाँ पे दिख रहा होगा एफ डैश एक्स एक कंटिन्यूअस फंक्शन है, तो एफ डैश टू की वैल्यू कितनी हो रही है जीरो, एफ डैश थ्री की वैल्यू कितनी हो रही है जीरो, एफ डैश टू की वैल्यू कितनी है जीरो, एफ डैश थ्री की वैल्यू भी जीरो है। इससे हम लोग क्या बोल सकते हैं, if this is continuous as well as differentiable function f dash x, अगर कंटिन्यूअस एंड डिफरेंशिएबल फंक्शन है एंड दो पे सेम चीज आ रहा है तो रोल्स थ्योरम से क्या बोला जा सकता है कि जो भी ये फंक्शन है इसका डिफरेंशिएशन कम से कम एक बार जीरो होगा टू से थ्री में, टू से थ्री में कम से कम एक बार जीरो होगा। That is f double dash c is equal to zero for some c belongs to two से थ्री। और इन्होंने तो बोला है f double dash c is equal to zero for some c belongs to zero से इन्फिनिटी, तो ऑब्वियसली टू से थ्री में ही हो रहा है तो ये तो इसमें होगा ही, तो ये भी ट्रू हो जाता है यहाँ से डायरेक्टली अगर रोल्स थ्योरम आता है तो। नहीं तो जिसे ये क्लिक नहीं करता है एटलीस्ट वन रूट वगैरह है तो रोल्स थ्योरम वगैरह लगाने सीखना चाहिए, है ना। लेकिन अगर ये नहीं क्लिक करता है तो अभी थोड़ी देर पहले हमने पार्ट टू में आई गेस पार्ट टू में हमने सॉल्व किया था कि अगर इंटरमीडिएट वैल्यू थ्योरम लगा दे तो भी चल जाएगा। That is f double dash x मैं निकाल लूँगा, एफ डबल डैश एक्स निकालूंगा, उसके लिए मैं क्या करूँगा, सबसे पहले e to the power x square, this is x square minus five x plus six, तो e to the power x square two x minus five plus two x into e to the power x square into x square minus five x plus six. तो यहाँ से e to the power x square common लोगे, एक क्यूबिक इक्वेशन आ जाएगा, ठीक है। अब ये क्यूबिक इक्वेशन आ गया एफ डबल डैश एक्स, यहाँ पे एफ डबल डैश जीरो निकालोगे कुछ और आ जाएगा, पॉजिटिव या नेगेटिव आ जाएगा। F double dash x one निकालोगे तो वो पॉजिटिव या नेगेटिव आ जाएगा, मतलब साइन अलग अलग आ जाएगा। This means जीरो से वन में एफ डबल डैश एक्स अपना साइन चेंज कर रहा है, this means कम से कम एक रूट तो है। तो मैंने दिखा दिया जीरो से वन में रूट है, और इससे पहले मैंने दिखाया टू से थ्री में रूट है, this means f double dash c कम से कम एक बार जीरो तो होगा ही, ठीक है। तो ये बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन था, ऑप्शन नंबर सी ही बहुत प्यारा था, मज़ा आ जाता है इस क्वेश्चन को सॉल्व करके, ठीक है। बच्चे सोचने का अलग-अलग तरीका सीखते हैं, रोल्स थ्योरम भी अप्लाई कर सकते हैं, इंटरमीडिएट वैल्यू थ्योरम भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो बहुत सारे तरीके से एक ही क्वेश्चन को सॉल्व किया जा सकता है, ठीक है। चलो next question is from the straight line. अब स्ट्रेट लाइन में यहाँ पे दो लाइन, स्ट्रेट लाइन है, वेक्टर्स एंड थ्री डी से है, तो दो लाइंस गिवन है। If the straight line this and this are coplanar, अच्छा दो लाइंस कोप्लेनर है तो क्या कंडीशन लगाया जाता है, थोड़ी देर के बाद सोच लेंगे। Then the plane containing this two lines, obviously हमें प्लेन का इक्वेशन निकालना है। प्लेन का इक्वेशन के लिए मुझे लाइन का इक्वेशन पता होना चाहिए। लाइन के इक्वेशन में एक चीज़ नहीं पता है, डेट इज के।
लाइन के इक्वेशन में के नहीं पता है, मैं के कैसे निकालूंगा सोच लो। के निकालने के लिए उन्होंने एक कंडीशन दिया है कि ये दोनों लाइन कैसे हैं, कोप्लेनर है। अच्छा, दो लाइन्स अगर कोप्लेनर, मैं ये मेरा ये व्हाइट बैकग्राउंड है, ये कोप्लेनरिटी है। सपोज ये दो लाइन्स कैसे भी है, parallel anti parallel, obviously coplanar तो या तो इंटरसेक्टिंग, पैरेलल नहीं है तो इंटरसेक्टिंग ही होंगे, ठीक है। तो ऑब्वियसली इसका डायरेक्शन वेक्टर एक वेक्टर होगा, इसका डायरेक्शन वेक्टर दूसरा वेक्टर होगा। नाउ तीसरा वेक्टर मुझे इस पर एक पॉइंट पता है, इस पर एक पॉइंट पता है, तीसरा वेक्टर सी वेक्टर पता है। और मैं बोलूंगा ये तीनों के तीनों वेक्टर कोप्लेनर होंगे, that is B C D का बॉक्स प्रोडक्ट जीरो। तीन वेक्टर कोप्लेनर होते तो क्या होता है, बॉक्स प्रोडक्ट का जीरो। तो बहुत ही सिंपल, चलो ठीक है, कर लिया, बॉक्स प्रोडक्ट जीरो कर दिया। इस टाइप के कॉन्सेप्ट बहुत बार आ चुके हैं IIT JEE में कि दो लाइंस कोप्लेनर है। बॉक्स प्रोडक्ट निकालने के लिए डायरेक्टली क्या करना, determinant two K two five two K. Next is यहाँ पे पॉइंट है one comma minus one comma zero और यहाँ पे पॉइंट है minus one comma minus one comma zero. तो ऑब्वियसली ये वेक्टर निकालूंगा तो one minus minus plus two I cap minus one minus one plus zero J cap and zero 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 K cap. तो ऑब्वियसली मैं हमेशा ट्राई करूंगा कि ऊपर वाला कॉलम यही रहे टू जीरो जीरो, ताकि मुझे डिटर्मिनेंट निकालना बहुत ही आसान हो जाए। Now we can see two into K square minus four is equal to zero, that is K is equal to plus और माइनस टू। के की वैल्यू एक बार प्लस टू एक बार माइनस टू। ओके, तो अब मुझे निकालना है क्या, प्लेन का equation containing this two lines. Now we can easily find out the equation of the plane containing this two lines अगर के की वैल्यू पता है। अगर मैं के को प्लस टू लेके चलूँ, के को एक बार माइनस टू भी लेना है, ये याद रखना है, ठीक है। के को अगर मैं प्लस टू लेके चलूँ तो मुझे दिख रहा होगा लाइन का एक direction vector B vector, I can write two I cap plus two J cap plus two K cap and D vector मुझे दिख रहा होगा five I cap plus two J cap plus two K cap. अगर मुझे normal vector of the plane निकालना है तो इस दोनों का क्रॉस प्रोडक्ट, तो आई जे के two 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 five two two. वाह, तो देखो यहाँ पे आई कैप, आई कैप ले लिया तो four minus four zero, minus J cap, J cap ले लिया तो four minus ten minus six, plus K cap ले लिया, के कैप ले लिया तो फोर माइनस टेन फिर से माइनस सिक्स, तो ये अल्टीमेटली कितना आ गया, six J cap minus six K cap. तो तुम्हारा जो प्लेन आएगा वो कैसा आएगा, six Y minus six Z is equal to some constant. अब इस पर एक पॉइंट को लाई करवा दो, one comma minus one comma zero, one comma minus one comma zero, one comma minus one comma zero, तो this is minus six is equal to K. तो ये अल्टीमेटली कितना आ गया, माइनस सिक्स आ गया। अब मैं सिक्स से डिवाइड कर दूंगा तो Y minus Z is equal to minus one, Y minus Z is equal to minus one, option number C. एक आ गया when K is equal to two था। Now second when K is equal to minus two, तब क्या होगा देखना, तब क्या होगा देखना।
के अगर माइनस टू होगा तो, के अगर माइनस टू होगा तो this is two minus two and this is यहाँ minus two, two minus two एक यहाँ माइनस टू। दो आई कैप, आई कैप लिया तो ये रो ये कॉलम खत्म, minus minus plus four minus four फिर से जीरो, माइनस जे कैप लिया, ठीक है, जे कैप लिया तो ये और ये खत्म, two into two minus four minus ten, okay. अब के कैप लिया तो क्या होने वाला है देखना, ये और ये खत्म, that is two into two four minus minus plus ten, so this is basically minus fourteen minus, तो fourteen J cap plus fourteen K cap, ठीक है। तो फिर से fourteen Y plus fourteen Z is equal to some constant K. अब के की वैल्यू निकालने के लिए वन माइनस वन जीरो रखूंगा, वन नहीं होगा, minus one minus fourteen is equal to K, this is minus fourteen, fourteen से डिवाइड कर दो तो Y plus Z is equal to minus one आ गया, Y plus Z is equal to minus one, option number B. तो दो ऑप्शन सही हो गए, option number B and option number C. Next question, question number fifty seven. Question number fifty seven है अपने पास किससे, प्रोबेबिलिटी से। और ये जो प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन होता है ये थोड़ा ईजियर लेवल पे आ गया है, ठीक है। P of X by Y given है, P of Y by X given है, P of X intersection Y भी गिवन है। पूछा गया है पी एक्स यूनियन वाई क्या होगा, X and Y are independent है कि नहीं, X and Y are not independent, ठीक है। इंडिपेंडेंट कब होता है कोई भी, तो अगर पी एक्स इंटरसेक्शन वाई मैं प्रूफ कर दूं P X into P Y है तो ये इंडिपेंडेंट हो जाएगा। ऑब्वियसली इन दोनों से क्या आएगा देखना, P of X by Y, P of X by Y is P X intersection Y divided by P Y, और ये मेरे पास कितना गिवन है वन बाई टू। तो यहाँ से we can see P of Y by two is equal to P X intersection Y है। Similarly P of Y by X निकालोगे तो वो भी आएगा P X intersection Y divide by P X, and this is given as one by three. तो यहाँ से पी एक्स इंटरसेक्शन वाई तुम्हारा क्या आ गया, P X by three. Okay, now P X by three P X intersection Y, तो पी एक्स इंटरसेक्शन वाई तो मेरे पास वन बाई सिक्स है, तो पी ऑफ वाई कितना आ गया two into one by six that is one by three, तो पी वाई आ गया। Similarly P X intersection one by six है तो one by six into three is equal to P X, तो पी एक्स तुम्हारे पास कितना आ गया देखना वन बाई टू। अच्छा पी एक्स आ गया पी वाई आ गया, दोनों का प्रोडक्ट वन बाई सिक्स आ रहा है, पी एक्स इंटरसेक्शन वाई का भी प्रोडक्ट वन बाई सिक्स है, this means X and Y are independent, option B सही ऑप्शन सी गलत। नाउ अब मुझे एक्स यूनियन वाई निकालना है, तो P X union Y is basically P X plus P Y minus P X intersection Y. P X मुझे पता है तो एक आएगा one by two plus one by three minus one by six, तो दिस इज छः Three minus one by six that is five by six minus one by six that is four by six that is two by three. तो ऑप्शन नंबर ए भी सही हो गया। नाउ ये वाला option number D, X complement intersection Y, तो P X complement intersection Y is basically what, ठीक है ना। तो पी एक्स, अब मुझे यहाँ पे ये चीज़ पता है कि if X and Y are independent event, X and Y are independent event, बहुत ही प्यारा सा कॉन्सेप्ट देखना, बता रहा हूँ, जिसको नहीं पता है वो याद कर लो इस चीज़ को। If we know that X and Y दो इवेंट्स हैं और दोनों के दोनों इंडिपेंडेंट है, this means इसमें अब कोई भी कंडीशन लगा दो, एक्स बार वाई बार भी इंडिपेंडेंट होगा, एक्स बार वाई भी इंडिपेंडेंट होगा, एक्स एंड वाई बार भी इंडिपेंडेंट होगा, ठीक है। ये प्यारा सा कॉन्सेप्ट अभी तुरंत मुझे याद आया तो मैंने बता दिया, ठीक है। तो obviously P X bar intersection Y निकालने के लिए this will be equal to P X bar into P Y. P X bar कितना आएगा, ऑब्वियसली वन बाई टू ही आएगा, and P Y is one by three, तो वन बाई सिक्स आना चाहिए। ये इन्होंने वन बाई थ्री ऑप्शन दिया, तो ऑप्शन नंबर डी गलत। तो आंसर क्या होगा, A and B. Next question, next question देखो, if the adjoint of three cross three matrix P is this, मतलब एक मैट्रिक्स होगा मेरे पास पी, उसका एडजॉइंट पी निकाला तो वो ये है, this is adjoint P basically. Then the possible value of determinant of matrix, ये तो जेईई मेन लेवल का क्वेश्चन आ गया, ठीक है। मुझे इतना पता है कि determinant of matrix will be ऐसे, एडजॉइंट ऑफ ए का डिटर्मिनेंट जो होता है वो होता है डिटर्मिनेंट ऑफ मैट्रिक्स पे पावर एन माइनस वन, जहाँ पे एन क्या होता है उसका कौन से ऑर्डर का मैट्रिक्स है, ऑब्वियसली थ्री क्रॉस थ्री है तो ये पी स्क्वायर हो जाएगा डिटर्मिनेंट का। Determinant of P square is determinant of adjoint A, determinant of adjoint A निकालने आता है मुझे, one into three minus seven minus four, minus four into six minus seven minus one, plus four into two minus one one, तो ये कितना आ रहा है, minus four plus four plus four, तो माइनस माइनस कट गया, फोर आ गया, तो पी स्क्वायर फोर आ गया, तो पी की वैल्यू कितनी आ गई, प्लस और माइनस टू, तो आंसर डी एंड ए, बहुत ही सिंपल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन बोनस पे गया था, बोनस नहीं, zero marks to all given था, जीरो मार्क्स टू ऑल। अब सबसे बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है क्यों, ठीक है, उस चीज़ को एनालाइज करेंगे हम लोग। पहले पहले क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। जब तुम सॉल्व करोगे तुम आइडेंटिफाई ही नहीं कर पाओगे कहीं कुछ गलत है। ऑब्वियसली सॉल्विंग में कोई प्रॉब्लम नहीं है क्वेश्चन में, लास्ट में कुछ प्रॉब्लम आएगी वो मैं बताता हूँ। इन्होंने डिफाइन किया एक फंक्शन है f cos four theta is equal to this for theta belongs to this and this, then the value of f of one by three is equal to what. Okay, f of one by three पूछा है, ऑब्वियसली मुझे फंक्शन की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। अब यहाँ फोर थीटा यहाँ थीटा है, तो मैं फोर थीटा को थीटा में कन्वर्ट करने बैठ जाऊँ तो बहुत ही टाइम लग जाएगा, ठीक है। फोर थीटा को थीटा में कन्वर्ट करने बैठ जाऊँ तो बहुत ही टाइम लग जाएगा। तो मैं क्या कर सकता हूँ, फोर थीटा को टू थीटा में कन्वर्ट कर सकता हूँ एंड थीटा स्क्वायर को भी टू थीटा में कन्वर्ट कर सकता हूँ बहुत ही आसानी से। कैसे देखना, मैंने ये किया f of cos four theta. अच्छा सेक स्क्वायर थीटा मुझे देखने में चीज़ें अच्छी नहीं लग रही है तो इसलिए मैंने इसको लिख दिया two cos square theta divided by two cos square theta minus one. अच्छा, अब टू कॉस स्क्वायर थीटा कितना होता है, तो one plus cos two theta, ठीक है, and two cos square theta minus one कितना होता है, cos two theta. So this is basically one upon cos two theta plus one. Okay, यहाँ तक तो लाइफ बहुत ही आसान है। अब कॉस फोर थीटा को मैं कॉस टू थीटा में बहुत ही आसानी से कैलकुलेट कर सकता हूँ। This is two into cos square two theta minus one, this is equal to one plus one upon cos two theta. एक सेकंड के लिए मैं क्या बोलता हूँ, कॉस टू थीटा is कुछ भी एक्स, ठीक है, तो f of two into x square minus one is equal to one plus one by x. मुझे two into x square minus one is equal to one by three चाहिए, ठीक है, तो मैं क्या बोलूँगा, this is six x square minus three is equal to one चाहिए, two x square minus one is equal to one by three, और वी कैन से डैट, ठीक है, six x square minus three is equal to one और six x square is equal to four और x square is equal to four by six और x is equal to plus और minus two by three root under, नहीं ठीक है, टू बाई थ्री रूट अंडर। अच्छा, प्लस और माइनस दोनों लेना है कि नहीं, तो देख लेते हैं। अगर थीटा जीरो से pi by four and pi by four से पाई बाई टू में, टू थीटा ऑब्वियसली जीरो से pi by two and pi by two से पाई में हो जाएगा, तो ऑब्वियसली एक बार कॉस नेगेटिव आ सकता है, कॉस पॉजिटिव भी आ सकता है, इसलिए cos two theta can be positive and negative. तो यहाँ से मुझे पता चला कि एफ ऑफ वन बाई थ्री अगर निकालना है तो एक्स की वैल्यू क्या रखना पड़ेगा ये, तो यहाँ से आंसर क्या आ जाएगा, वन प्लस और minus root three by two, क्योंकि one upon cos two theta है, वन अपन एक्स यूज हो रहा है तो इसका रेसिप्रोकल लेना पड़ेगा। तो आंसर कितना आ गया, दो आंसर आ गया, मल्टीपल करेक्ट है तो आंसर तो ये आ ही गया, ठीक है, आंसर तो ये आ गया ए एंड बी। लेकिन यहाँ गलत है, क्या गलत है, जब तुम कोई फंक्शन डिफाइन कर रहे हो, फंक्शन डिफाइन कर रहे हो तो हमें इतना बताया जाता है कि फंक्शन तभी डिफाइंड होगा जब हर एक इनपुट के लिए एक यूनिक आउटपुट आए, है ना, हर एक इनपुट के लिए एक यूनिक आउटपुट आए। लेकिन यहाँ पे वन बाई थ्री के लिए दो दो आउटपुट कैसे आ सकता है, मतलब तुमने इनपुट वन बाई थ्री डाला, आउटपुट ये भी आ गया, आउटपुट वो भी आ गया। Is this a function, is this a function? No, ये फंक्शन है ही नहीं। अगर फंक्शन है ही नहीं तो ये क्वेश्चन अपने आप में गलत हो जाता है, ठीक है। अगर ये क्वेश्चन गलत हो जाता है तो ऑब्वियसली बोनस मार्किंग या जीरो मार्क्स दिया गया सबको। तो यहाँ पे हमारा paper IIT JEE 2012 खत्म हो जाता है। इसके बाद नेक्स्ट paper हम लोग सॉल्व करने वाले हैं IIT JEE, और वहाँ पे 2013 से एक नया नाम दे दिया गया इसको, that is called JEE Advanced, ठीक है। JEE Advanced 2013 solve करने वाले हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। चलो स्टे ट्यून्ड, और यार अगर यहाँ तक देख लियो और पसंद आ रहा है तो दोस्तों के साथ शेयर कर दो, सब्सक्राइब करके जाना। चलो ऑल द बेस्ट।